तक तैयारियों का जायजा लिया। रामनगर स्थित रिजॉर्ट में अधिकारियों के साथ बैठक की और जी ट्वेंटी समिट की भव्य और दिव्य तैयारियां करने के अधिकारियों को निर्देश दिए। बता दें कि उत्तराखंड में जी ट्वेंटी समिट का आयोजन 28 से 30 मार्च तक रामनगर में प्रस्तावित है।
जी ट्वेंटी की मीटिंग होने जा रही है जहां अट्ठाईस और उनतीस तीस को, तो उसके लिए कहाँ उनकी मीटिंग होगी, कहाँ ठहरेंगे, कहाँ इंतजाम होंगे सारे, उसको देखने के लिए आज यहाँ विजिट थी। तो जो भी जहाँ पॉसिबिलिटी है वो सभी को देख रहे हैं, हमारे साथ अधिकारियों की टीम है, तो सारी सारी जगह देख के फिर जो बेस्ट सूटेड होगी उस पर निर्णय लेंगे।
kanpur में एसपी विधायक इरफान सोलंकी पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। बता दें आपको कि जाजमऊ थाना अंतर्गत में स्थित एसपी विधायक के चार प्लॉट्स को पुलिस ने जब्त कर लिया। करीब 10 करोड़ रुपए की संपत्ति kanpur पुलिस ने जब्त की है। आज से इरफान सोलंकी के खिलाफ पुलिस का एक्शन शुरू हो गया। मौके पर भारी पुलिस फोर्स और पीएसपी मौजूद एसपी कोतवाली रंजित कुमार की मौजूदगी में कार्रवाई हो चुकी है। इसके पहले एसपी विधायक की 25 करोड़ की संपत्ति जब्त की जा चुकी है। शौकत अली की हिलाल कंपाउंड और मछली वाला हाता में अपार्टमेंट भी जब्त कर लिया गया। इरफान सोलंकी की अभी तक की पुलिस ने करीब 200 करोड़ की संपत्ति चिन्हित की है।